नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल मेड फॉर टेक में। दोस्तों, अगर आप एक अफोर्डेबल प्राइस रेंज के अंदर एक बेहतरीन स्मार्टफोन चाहते हो जो कि आपके छोटे मोटे टास्क को आसानी से पूरा कर सके, प्लस वो स्मार्टफोन हो, मल्टीटास्किंग का काम भी आप आसानी से उस पर कर सकें, तो ऐसे के लिए आपको बहुत ज्यादा हैवी अमाउंट यहाँ पर अगर आप प्रीफर नहीं करते हो, स्पेंड हजार दस हजार तक भी अगर आप नहीं प्रेफर करते हो कि आप यहाँ पे इन्वेस्ट करो छोटे मोटे काम के लिए स्मार्टफोन लेने के लिए, तो ऐसे में आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हुए यहाँ Redmi ने अपने दो स्मार्टफोन बेहतरीन यहाँ पर उतारे हैं, जिसमें आपका एक का नाम है Redmi A2 और एक आता है आपका Redmi A2 Plus।
पच्चीस करना मतलब
तो ये दो वेरिएंट हैं एक स्मार्टफोन के अंदर। तो इसके अंदर बहुत ही अच्छी अच्छी खूबियां आपको देखने को मिल जाती हैं जो कि आपके डेली रूटीन के वर्क को आसानी से यहाँ पर कंप्लीट भी कर देगी और आपकी जेब के ऊपर भी ये ज्यादा महंगा नहीं पड़ेगा स्मार्टफोन। तो इस बजट फोन के अंदर आपको क्या कुछ खास मिलेगा, सब कुछ इस वीडियो के अंदर आपको मैं जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो अगर आप पसंद आए आपको तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए जान लेते हैं यहाँ पर Redmi A2 और A2 Plus के अंदर आपको क्या कुछ खास देखने को मिल जाता है, क्या इसका प्राइस है और आप कहां से इसको परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम स्पेसिफिकेशन की बात करें तो Redmi A2 और A2 Plus दोनों में स्पेसिफिकेशन लगभग सेम है, लेकिन यहाँ पर कुछ प्लस पॉइंट मिल जाता है A2 Plus के साथ, तो उसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर A2 के बारे में बात कर लेते हैं, Redmi A2 के बारे में। तो यहाँ पर जो आपको डिस्प्ले इस स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिलता है उसका साइज है 6.52 इंचेस और उसके अलावा ये HD plus scratch resistant display है, यानी कि इस डिस्प्ले के अंदर आपको स्क्रैच लगता हुआ नहीं दिखाई देगा। अगर आप इसको पॉकेट में रखते हैं, अपनी चाबी वाबी वगैरह लग जाती है कई बार तो स्क्रैच पड़ने खतरा होता है, तो वो चीज नहीं होगा। अगर यहाँ पर रेजोल्यूशन की बात कर ले तो यहाँ पर 1600 इंटू सेवन का रेजोल्यूशन इसकी स्क्रीन में आपको देखने को मिल जाता है और इसका एस्पेक्ट रेशियो यहाँ पर ट्वेंटी टू नाइन का आपको देखने को मिल जाता है, जो कि अच्छा है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। टच सैंपलिंग रेट की बात करें तो 120 हर्ट्ज का आपको टच सैंपलिंग रेट भी इस स्मार्टफोन के अंदर स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाएगा। डिस्प्ले की अगर ब्राइटनेस की बात कर लें तो 400 नीट्स की आपको यहाँ पर डिस्प्ले ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। उसके अलावा अगर हम यहाँ पर बात कर ले इसके चिपसेट की, इसके अंदर कैसा प्रोसेसर है, तो यहाँ पर आपको जो है MediaTek Helio G thirty seven twelve N M का यहाँ पर आपको एसओसी देखने को मिल जाता है, जो कि इस प्राइस रेंज के हिसाब से अच्छा है, आपके रोजमर्रा के काम को आसानी से निपटा सकता है। कहीं पर भी आपको हैंगिंग और लैगिंग देखने को इस स्मार्टफोन के अंदर नहीं मिलेगी। अगर यहाँ पर हम जीपीयू की बात कर लें ग्राफिक के लिए तो इसके अंदर आपको I M G G E eight three two zero six eight zero M H का आपको देखने को मिल जाता है। रैम की अगर यहाँ पे बात कर लें तो टू जीबी रैम आपको देखने को मिल जाती है। उसके साथ ही आपको four G B L P D D R four X RAM आपको देखने को इसके अंदर मिल जाती है, जो कि अच्छी है और फास्ट काम करने में मतलब इस फोन को आसानी करती है। उसके अलावा यहाँ पर इसकी इंटरनल मेमोरी की बात कर लें तो बत्तीस जीबी प्लस चौसठ जीबी का आपको यहाँ पर इंटरनल मेमोरी देखने को मिलता है, जिसको आप यहाँ पर एक्सटेंड भी कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप माइक्रो एसडी कार्ड लगाएंगे तो आपको यहाँ पर two plus one card slot देखने को मिल जाता है और एक्सपेंडेबल मेमोरी इसकी पांच सौ बारह जीबी तक की है, यानी कि अगर आप उसको एक्सपेंड करना चाहते हैं तो आप इसके सिम स्लॉट के माध्यम से यहाँ पर जो है पाँच सौ बारह जीबी का मेमोरी कार्ड लगा के भी इसकी मेमोरी को एक्सपेंड कर सकते हैं। अगर सॉफ्टवेयर की यहाँ पे बात कर लें तो ये लेटेस्ट एंड्रॉइड 13 गो एडिशन के ऊपर वर्क करता है, जो कि आपको बिल्कुल भी ब्लोटवेयर का कहीं पर भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। मतलब एकदम रियल एंड्रॉइड का आपको यहाँ पर जो है एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। मतलब फालतू के नोटिफिकेशन, ब्लॉटवेयर जो अधिकतर महंगे फोनों में भी आजकल कहीं कहीं देखने को मिल जाते हैं, वो भी आपको इसमें नहीं मिलेंगे। बिल्कुल फ्रेश और एकदम क्लीन आपको एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस यहाँ देखने को मिल जाता है। अगर इस फोन की हम डिजाइन और बिल्ड की बात कर लें तो इसमें जो डायमेंशन इसका है यहाँ पर six seventy six point seventy five M M into one sixty four point nine M M into nine point zero nine M M का आपको देखने को डायमेंशन इसका मिलेगा। वेट की अगर बात कर लें तो यहाँ पर एक सौ बानवे ग्राम का ये फोन होने वाला है, आपकी जेब पे बहुत ज्यादा वजन नहीं डालेगा। डिजाइन की बात कर लें तो smudge proof leather back finish के साथ ये देखने को मिलता है, यानी कि बैक पैनल इसका काफी स्टाइलिश आपको देखने को मिल जाता है। बैटरी की अगर बात कर ले तो इस स्मार्टफोन के अंदर आपको पाँच हजार एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है और सबसे अच्छी बात यह है कि बॉक्स के अंदर ही आपको यहाँ पर 10 वाट का चार्जर भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब यहाँ पे बैटरी कैपेसिटी और चार्जिंग की भी बात कर लें तो बहुत ही सही है इसके बजट के अकॉर्डिंग। कैमरे की अगर हम यहाँ पे बात कर लें तो इसमें आपको ड्यूअल Rear Camera देखने को मिल जाता है, जो कि 8 मेगापिक्सल AI dual camera है। और उसके अलावा अगर आप सेल्फी या वीडियो कॉलिंग के लिए इस स्मार्टफोन का Front Camera यूज करते हैं तो उसके लिए आपको 5 मेगापिक्सल का Front Camera देखने को मिल जाता है। सभी जरूरी Sensors इसके अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर यहाँ पे इसके हम ऑडियो की बात कर लें तो इसके अंदर Top firing loud speaker देखने को मिल जाता है, जो कि काफी अच्छा साउंड आपको देगा। और उसके अलावा यहाँ पर आपको इस स्मार्टफोन के अंदर 3.5 mm headphone Jack भी देखने को मिलेगा, जो कि आजकल के फोन से नदारत रहता है। Connectivity की बात कर लें तो इसके अंदर आपको GPS, AGPS, Glonass, Beidou और उसके अलावा यहाँ पर Bluetooth v5.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा यहाँ पर Wi-Fi 2.4G आपको देखने को मिल जाता है, USB OTG का भी ये सपोर्ट कर देता है। तो यानी कि कुल मिला के यहाँ पर आपको Connectivity भी अच्छी देखने को मिल जाती है। नेटवर्क और सिम की सपोर्ट की बात कर ले तो यहाँ पर ये ड्यूअल सिम आपको सपोर्ट करता हुआ दिखाई देगा। उसके अलावा कॉलिंग फीचर की अगर यहाँ पे बात कर लें तो वोल्टी ई और उसके अलावा वी ओ Wi-Fi भी यहाँ पे ये सपोर्ट करता है। ये फोन आपका फोर जी फोन है तो आप यहाँ, यहाँ पर इसको यूज कर सकते हो, क्योंकि इस प्राइस रेंज के अंदर अधिकतर लोग फोर जी ही यूज करने वाले हैं। मतलब उनको फर्क नहीं पड़ता फाइव जी यूज करें या फोर जी यूज करें, उनको तो बस फोन चलना चाहिए और अच्छा नेटवर्क उनको इंटरनेट का मिलना चाहिए। तो फोर जी भी चल ही रहा है, ऐसा नहीं फाइव जी आने के बाद बंद हो गया है, फोर जी भी चलेगा, फाइव जी भी चलेगा। तो आप लोग इस स्मार्टफोन को प्रेफर कर सकते हैं अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर हम यहाँ पे बात कर ले कलर की तो ये स्मार्टफोन आपको तीन कलर के अंदर अवेलेबल है, जिसमें आपका क्लासिक ब्लैक है, एक्वा ब्लू है और सी ग्रीन है। तो ये तीन कलर में से कोई भी एक कलर आप अपने लिए चूज करके स्मार्टफोन को परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम Redmi A2 Plus के स्पेसिफिकेशन के बारे में बात कर लें तो, तो ड्यूअल सिम स्मार्टफोन ये भी है। यहाँ पर आपको एंड्रॉइड 13 पे ये भी वर्क करता हुआ दिख जाता है। इसमें भी आपको जो है 6.52 इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। 120 हर्ट्ज का आपको सैंपलिंग रेट इसमें भी देखने को मिल जाता है। MediaTek Helio G thirty six S O C इसमें भी देखने को मिलेगा। फोर जी बी तक का रैम इसमें दिया गया है। वर्चुअल रैम के साथ भी आप इसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सेवन जीबी तक वर्चुअल रैम के थ्रू इसका जो है रैम बढ़ाने का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और इसमें आपको एआई सपोर्ट वाली ड्यूअल Rear Cameras यूनिट भी देखने को मिल जाती है, जो कि आपका जिसे A2 के अंदर लगी हुई है, वही चीज सेम आपको देखने को मिल जाती है। इसके अलावा इसमें भी आप जो है माइक्रो एसडी कार्ड से इसकी मेमोरी पाँच सौ बारह जीबी तक बढ़ा सकते हैं। और कनेक्टिविटी के लिए इसमें भी आपको Wi-Fi, Bluetooth और 3.5mm Jack देखने को मिल जाता है। और इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मैंने जैसा कि बताया वो भी आपको देखने को मिल जाता है। तो दोनों फोन में लगभग समानताएं हैं। तो यहाँ पर जो है इस स्मार्टफोन के प्राइस की बात कर लें तो Redmi A2 के आप दो जीबी प्लस बत्तीस जीबी के वेरिएंट को पाँच हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में खरीद सकते हैं। इसके अलावा जो इसका दो जीबी रैम के साथ जो चौंसठ जीबी स्टोरेज वेरिएंट आता है वो आपको छह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए का देखने को मिल सकता है। और उसके अलावा फोर जीबी रैम प्लस चौंसठ जीबी स्टोरेज वाला आपका सात हजार चार सौ निन्यानवे रुपए का देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे अगर हम बात कर लें Redmi A2 Plus की, तो यहाँ पर सिर्फ एक ही वेरिएंट आपका यहाँ पर कंपनी द्वारा जो उतारा गया वो देखने को मिलता है। चार जीबी रैम के साथ आता है, प्लस चौंसठ जीबी का वेरिएंट ये है और इसका प्राइस यहाँ पर कंपनी ने आठ हजार चार सौ निन्यानवे रुपए तय किया है। उसके अलावा यहाँ पर आपको कुछ बैंक ऑफर्स लगाएंगे तो छूट भी मिल जाएगी। अगर आप आईसीआईसीआई बैंक कार्ड यहाँ पर इस्तेमाल करके परचेसिंग करते हैं तो पाँच सौ रुपए का कैशबैक आपको देखने को मिल जाता है। उसके साथ ही आपको यहाँ पर दो साल की वारंटी भी मिल जाती है। तो ये बेहतरीन अफोर्डेबल स्मार्टफोन है। अगर आपको एक नॉर्मल फ़ोन चाहते हैं जिसके अंदर इंटरनेट कनेक्टिविटी आपको अच्छी मिल जाए और उसके अलावा आप रेगुलर रूटीन वाले वर्क भी आसानी से कर सकें, मैसेज भेज सकें, मैसेज पढ़ सकें, नेट सर्फिंग कर सकें, या फिर आप वीडियो वगैरह देखना पसंद करते हैं, तो आपके लिए अच्छा फ़ोन है, तो आप उसको परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आज का वीडियो था, उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी आपको ये जानकारी। तो वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। इसी तरह के रोज वीडियो देखने के लिए ये जरूरी है। तो फिर से मिलते हैं आपसे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। वंदे मातरम, जय हिंद।